Good morning students. Today we start fourth sum of exercise 9.2. Last lecture में हमने 9.1 के थ्री सम तक कर लिया था। Today we start fourth sum. इसमें क्या दिया गया? In the given figure the arms of two angles are parallel. जो आर्म्स दी गई होती हैं हमारे पास, ये वाली और ये दोनों हमारी क्या है? पैरेलल है, यानी कि ए बी पैरेलल है ई एफ डी ई के, और जो बी सी है वो पैरेलल है किसके? ई एफ के। And triangle A B C, angle A B C, यानी कि ये हमारा एंगल कौन सा होता है, जो ये बीच में अल्फ़ाबेट लिखा होता है हमारे पास, वो हमारा एंगल हम मेज़र करते हैं, उसे हम डिफाइन करते हैं। वो एंगल क्या होता है? 65। और हमें फाइंड क्या करना है? Angle D E F. It means हमें एंगल क्या निकालना है? ई एंगल निकालना है, डी ई एफ। हमें ये वाला एंगल हमें क्या करना है? फाइंड करना है, ठीक है। तो इसके बाद देखिए, हमें नहीं पता कि इन दोनों का जो रिलेशन है हम कैसे निकालेंगे। उसके लिए हमें सबसे पहले क्या पता होना चाहिए, ये वाला एंगल, ठीक है। लेट कर लेते हैं, यहाँ पे कोई पॉइंट है जी, ठीक है। हमें अब पहले कौन सा फर्स्टली एंगल पता होना चाहिए, डी जी सी, तभी हम एंगल डी ई एफ को क्या कर पाएंगे, फाइंड कर पाएंगे, क्योंकि यहाँ पर हमारे पास एक कॉमन ट्रांसवर्सल होना ज़रूरी है, तभी हम कोई दूसरा एंगल फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। अब है given that angle A B C is 65। अब हमें ये गिवन था कि एंगल जो हमारा ए बी सी क्या है, 65 है, और हमारे पास टू जो आर्म्स थी वो क्या थी, इक्वल पैरेलल थी, तो इट मीन्स हम लिख सकते हैं ए बी पैरेलल है हमारी डी ई के, गिवन है हमारे पास ये, और बी सी पैरेलल है हमारी ई एफ के, ये भी हमारे पास गिवन है, ठीक है। उसके बाद we have to find the value of angle D E F. हमें फाइंड क्या करना है, D E F F. So first we find the D G F. हमें क्या फाइंड करना पड़ेगा, D G sorry D G C find करना पड़ेगा हमें, ठीक है। डी जी सी फाइंड करेंगे तो उसके लिए क्या होगा, angle A B C equals to angle D G C. ये हमारे पास क्या है, कोरस्पॉन्डिंग एंगल है हमारे पास। कोरस्पॉन्डिंग एंगल हमारे पास क्या होते हैं, The angles on the same side of transversal, one of which has an exterior angle and other is interior angle. ठीक है, हमारे पास एक कॉमन ट्रांसवर्सल होना चाहिए जिसमें हमारे पास एक तो क्या हो एक्सटीरियर हो और दूसरा क्या हो इंटीरियर हो। ये हमारे पास इंटीरियर एंगल है, बी सी हमारा क्या है ट्रांसवर्सल है, इसमें ये क्या है एक्सटीरियर और जी हमारा क्या है एक्सटीरियर एंगल है। तो it means ये क्या हो गए इक्वल हो गए। डी जी एफ हमारा क्या आ गया सिक्सटी फाइव। तो डी जी एफ हमारा क्या आ गया sixty five, we proved above, हमने पहले प्रूव कर दिया। ठीक है, तो डी ई एफ जो डी ई एफ है वो भी क्या है हमारा सिक्सटी फाइव आएगा डी जी एफ के इक्वल। क्यों, उसका रीज़न क्या है कॉरस्पॉन्डिंग एंगल, क्योंकि यहाँ पर देखो हमारे पास ट्रांसवर्सल क्या आ गया वन आ गया, कॉमन ट्रांसवर्सल हमें मिल गया। ये भी हमारे पास क्या एक हमारे पास एक्सटीरियर है और दूसरा इंटीरियर एंगल है, तो it means ये हमारे पास क्या हो गए कॉरस्पॉन्डिंग एंगल हो गए। तो ये भी हमारे पास क्या आ गया सिक्सटी फाइव आ गया। उसके बाद फिफ्थ सम क्या है हमारे पास, in the below figure A B parallel C D, A B किसके पैरेलल है सी डी के, ई एफ पैरेलल है जी एच के, find the value of X Y Z. और एक वैल्यू हमें गिवन है वन हंड्रेड टेन की। ठीक है, हमें ये वैल्यूज़ फाइंड करनी है एक्स वाई जेड, और ये हमें गिवन है वन हंड्रेड टेन। तो हम लिख लेंगे given that A B parallel C D and E F parallel G H. तो हमारे पास ये गिवन है, ठीक है, तो we have to find X Y Z, हमें एक्स वाई जेड फाइंड करना है। जो हमारे पास गिवन एंगल है वो हम लेट कर लेते हैं, वो क्या है सी है। तो angle C equals to one hundred ten given है। जो हमें एंगल दिया गया था वन हंड्रेड टेन, उसे हमने अपनी तरफ से नाम दे दिया क्या, एंगल सी। तो angle C equals to angle Z, angle C इसे हमने नाम दे दिया C. Angle C equals to angle Z, ये हमारे पास क्या है ऑल्टरनेट एंगल है, वर्टिकली अपोजिट एंगल है। क्योंकि देखो अगर हम कुछ इस तरह से मैंने इसे बनाया है आपको समझाने के लिए, जो ये ई एफ और जी एच थे, मैंने ये टू पैरेलल लाइंस ले ली और ये हमारे पास क्या है एक ट्रांसवर्सल है सी डी, और यहाँ पे जेड दिया हुआ है और ये जो हमारे पास एंगल था वन हंड्रेड टेन। तो अब ये देखो हमारे पास क्या बन गए, ऑल्टरनेट एंगल है, वर्टिकली अपोजिट एंगल है, तो वो क्या आते हैं <clears throat> equal आते हैं, या इसे हम कह सकते हैं एक्सटीरियर एंगल भी हम बोलते हैं। तो वो हमारे पास क्या आते हैं इक्वल होते हैं। तो एंगल जेड क्या आ गया हमारे पास वन हंड्रेड टेन आ गया। ऐसे ही angle X equal to angle Z, angle X equals to angle Z, ये हमारे पास क्या कॉरस्पॉन्डिंग एंगल है, एक हमारे पास एक्सटीरियर और दूसरा इंटीरियर। तो ये भी हमारे पास क्या आ गया वन हंड्रेड टेन आ गया।
उसके बाद हमें क्या फाइंड करना है, एंगल वाई। तो एंगल वाई हम कैसे फाइंड करेंगे, तो angle x plus Y equals to one hundred eighty, X की वैल्यू हमें पता है वन हंड्रेड टेन, तो angle Y one eighty, one hundred eighty, तो एंगल वाई जब साइड चेंज करी माइनस का साइन आएगा तो वो क्या आ गया, angle Y equals to seventy degree आ गया हमारे पास। उसके बाद ये सिक्स सम है हमारे पास। If two lines P and Q are intersected by a transversal L, इस ये एल इसे क्या कर रहा है, इंटरसेक्ट कर रहा है ये टू लाइंस को, such that angle one and two ये क्या है, थर्टी एट इक्वल है। Then check if P parallel Q, हमें चेक करना है कि पी पैरेलल क्यू है या नहीं है। If so Y, हमें बताना उसका रीज़न क्या है। देखो ये हमारे पास गिवन है angle one equals to angle two, और इस ये देखिए हमारे पास है भी क्या, एक एक्सटीरियर है दूसरा इंटीरियर है, तो it means ये हमारे पास कौन से एंगल है, कॉरस्पॉन्डिंग एंगल है, और वो क्या है, इक्वल है। और वो एंगल हमारे पास कब इक्वल होते हैं, जब टू लाइंस हमारे पास क्या हो, पैरेलल हो। तो it means P और क्यू क्या है, पैरेलल है हमारे पास। If the figure M parallel N parallel P, ये हमारे पास तीन लाइंस क्या दी गई हैं, पैरेलल दी गई हैं, और एक एल जो है ट्रांसवर्सल दिया गया है। फाइंड एक्स, जेड और वाई, हमें ये तीनों वैल्यूज़ फाइंड करनी है। हमारे पास गिवन क्या है, वन हंड्रेड टेन, तो इसे आपने लेट कर लेना है, given value one hundred ten, let the angle is C, इसे हमने नाम दे देना है सी, ठीक है। अब एंगल सी किसके इक्वल आएगा, एंगल जेड के। यही रीज़न है, वन is interior, दूसरा क्या है, एक्सटीरियर है, कोरस्पॉन्डिंग एंगल है, ठीक है। तो एंगल जेड क्या आ गया, वन हंड्रेड टेन आ जाएगा, ठीक है। Angle Z plus angle X, ये क्या होंगे हमारे पास, सप्लीमेंट्री एंगल हो जाएंगे लीनियर पेयर में, तो वहाँ से एंगल जेड की वैल्यू निकल जाएगी, ठीक है। ऐसे ही एंगल वाई की वैल्यू हमें क्या करनी है, फाइंड करनी है। एट सम भी आपको खुद को ट्राई करना है। नाइन सम देखिए, in the given figure L parallel M, L parallel दिया गया है एम के and P is a transversal, find the value of X. हमें पी जो क्या है ट्रांसवर्सल दिया गया है, ठीक है। पी हमारे पास क्या था, ट्रांसवर्सल था। तो यहाँ देखिए हमारे पास गिवन फिगर में एक्स और एक्स प्लस थर्टी फाइव, ये दोनों क्या हैं? हमारे पास इंटीरियर एंगल हैं और सेम साइड में है, ठीक है। तो ये हमारे पास एक प्रॉपर्टी होती है कि अगर सेम साइड पे हमारे एंगल हैं तो उनका प्लस क्या होता है? वन हंड्रेड एट्टी होता है। तो x plus x plus thirty five one hundred eighty, two x plus thirty five one hundred eighty, thirty five को हम साइड चेंज करेंगे तो माइनस का, तो one hundred fifty five, two x, x यहाँ हमारा अकेला रह जाएगा और टू डिवाइड में डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा? Seventy five point five degree. तो हमारे पास एक्स की वैल्यू क्या आ गई? Seventy five point five degree. Next sum में क्या है? In the following figure P parallel Q and M is transversal, find the value of x. सबसे पहले आपने क्या लिखना है? गिवन क्या है? पी पैरेलल क्या है और एम क्या है? ट्रांसवर्सल है। We have to find the value of x. हमें वैल्यू किसकी फाइंड करनी है? एक्स की फाइंड करनी है। उसके लिए हमें क्या करना होगा? Four x plus x equals to one hundred eighty, because exterior angle, जो हमारे एक्सटीरियर एंगल होते हैं सेम साइड के, उनका प्लस क्या होता है? वन हंड्रेड एट्टी होता है। तो four x plus x equals to one hundred eighty ऐसे लिखेंगे। Five x plus equals to one hundred eighty, x की वैल्यू क्या आ गई? थर्टी सिक्स डिग्री। तो ये हमारा नाइन्थ चैप्टर कंप्लीट हो गया है।